अब बहुत ही मेन पॉइंट कि वाट इस दा यूज अफ लिमिट वाट इस दा यूज अफ कॉंसेप्ट अफ लिमिट इन फिजिक्स यह आपके मन में होगा कितना तो लिमिट हम लोग पॉड़ें तो इसका कुछ अप्लिकेशन है भी कि नहीं है है भाईया माल लीजिए एक पार्टिकल है यह एक्स बरावर जीरो एक पोजीशन है ठीक है यहां से शुरू क्या चलना किस लाइन के लोग पॉजिटिव एक्स आक्सिस के लोग ठीक है ठीक है एक पार्टिकल है एक पार्टिकल इस्टार्ट्स moving along एक इग्जामपल ले रहे है एक्स आक्सिस ठीक है तो वो कभी ठीक है यह पार्टिकल जो है अपना बरा है एक्स आक्सिस के तरफ एक्स आक्सिस के लोग let us say let us say the position of particle at time t start हुआ किसमा पे t ब्रावब जीरो पे अग्टाइमर आउन कर दीजे जैसा ही पार्टिकल शुरू किया ना उससमें टाइमर कॉन कर दीजे तो टी ब्रावब जीरो से टाइमर दीखाना सुरू करें तो let us say t seconds के वाद एक्टाइम टी टीफ सेकेंड पे पोजीशन जो है पार्टिकल का is equal to ऐसे लिखे पोजीशन एक्स एक्ताइम टी ऐसे लिखे एक्टाइम टी एसे लिखे एग वा ना पोजीशन आप तो पार्टिकल एक्टाइम टी एसे लिखाए यहां है यहां हमाले जे पोजी सरम तब पार्टिकल एट टाइम पी यहां पे है पार्टिकल हमको जाने का मन है कि जब पार्टिकल इस पॉइंट पे जहां पे है अभी हमको जाने का मन है कि जब पार्टिकल पी से गुजर रहा है उस वक्त उस पार्टिकल का उस वक्त speed क्या है I want to know the speed of the particle exactly when it is crossing point P हम particle का हम speed जानना चाहते हैं उस वक्त जिस समय वो point P से बुजर रहा है तो कैसे कीजेगा आपको हम बोलते हैं कि बताओ तो जब particle point P से cross कर रहा है उस वक्त उसका speed क्या रहा होगा point P के आसपास speed क्या रहा होगा बीच में नहीं आगे नहीं exactly point P के समय गुजरते समय speed क्या रहा होगा तो अब क्या बुलिगा concept simple है sir कि timer के साथ हम क्या करेंगे एक्ताओं point P के आसपास जो particle distance cover किया है ना उसको major कर लेंगे let us say distance traveled by the particle during a small time interval for delta x distance travel by particle near point P within a small time interval delta t माल लेते हैं कि हम observer है और पार्टिकल जो है जब point P से थोड़ा सा आगे बढ़ेगा हलका सा ही आगे delta t time में तो हम measure कर लेंगे इनकी इतना distance रहा है तो उस हिसाब से speed क्या बढ़ेगा इस है इस स्पीड आफ पार्टिकल at point P क्या होगगा distance a small distance triggered by particle लेटर से बार्टिकल दिखाने के लिए तना धुरी बता रहा है ये धूरी बहुत छोटा होगा लेकिन या दिखाने पार्टिकल के लेटर से P से P'' पे पहुंच गया पार्टिकल Pเป as क्या बोलेगे position of the particle किस समय पर time t पर नहीं थोड़ा t से समय बढ़ जया होगा timer में देखेगा तो समय अब time t नहीं होगा t से थोड़ा बढ़ जया हो तो बोलेंगे position of the particle at t' is x of t plus delta t यह fancy word है दिखाने का क्या दिखाने का position of the particle at t plus delta t second और यह क्या है position of the particle at tth second तो अब अपाईए और कितना देर में कितना देर में यह gap travel किया है यह particle delta t seconds में कितना time interval लिया है particle यह distance travel करने में delta t seconds हमको जानने के मांग थाइसी p के आसपास इसी point p के आसपास speed तो speed का definition क्या होता है distance travel by time taken लेकिन हमको यह जो distance travel किया है p से p dash हम तो इस दूरी में इस gap में नहीं न चाहते थे speed हम चाहते थे exactly point p के आसपास क्या है speed तो हम accurate result अकर चाहते हैं वास्तम में किसका particle के speed का accurate value चाहते हैं और किस point के आसपास p के आसपास तो क्या करेंगे इस ratio का कौन सा value नहीं करेंगे ऐसे लिखते हैंगे जब हम अपना time of observation delta t को बहुत tending to zero करेंगे तब particle p से बहुत जादा दूर नहीं गया होगा ठीक है उस case में distance prevailed by time taken का जो ratio आएगा वह speed देगा particle का किस point के आसपास जब particle p के p से बुजर रहा होगा है अब फिर से repeat कर रहा है कि particular point के आसपास अगर speed निकाल आ हैं तो क्या करेंगे हलका देर के लिए उस particle को observe करेंगे कहां पर p के आसपास हलका देर बहुत कम देर के लिए और उस बहुत कम देर में जो speed travel किया है लेटा से delta x बहुत कम देर में जो distance travel किया है delta x divided by time taken distance travel by time taken ये देगा speed लेकिन हम चाहते थे कि accurate value मिले speed का point p के आसपस तो हम time of observation को क्या कर देंगे बड़ा रखेंगे नहीं इतना छोटा रखेंगे कि particle p से बहुत दूर नहीं गया तो तब हमको जो ये ratio मिलेगा speed distance water time ये speed देगा point p का जब particle point p से गुज़र रहा होगा उस वक्त का speed देगा ठीक है fancy words में आपको बता दें उसी चीज़ को क्या भूते हैं उसी को ऐसे मिलिख सकते हैं instantaneous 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 speed और particle किस वक्त का particle का speed तो चाहिए instantaneous speed चाहिए किस वक्त का at time t exactly जब time t second गुज़रा होगा उस वक्त particle का speed क्या था तो हम कैसे निकालेगे तो हम बोलेंगे tth time पे जो position था और t से थोड़ा जादा t से थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे थोड़ा time interval जादा बढ़ने देंगे तब जो position होगा लेटर से position of the particle at t plus delta t यह ऐसे लिखे और position of the particle at time t ऐसे लिखे और घटा दिये तो यह क्या देगा distance traveled by particle in a small time interval delta t distance traveled by time taken distance traveled by time taken speed लेकिन हमको यह speed कब का चाहिए था जब particle exactly p के आसपास था तो p के आसपास का अगर speed चाहिए तो हमको यह time of observation को बार नहीं करना होगा छोटा रखना होगा बार कर देंगे तो पतलत चला p से बहुत दूर चला गया particle तो हमको गलत result में जाएगा तो हम क्या करेंगे कि यह ratio तो चाहिए लेकिन यह ratio चाहिए कब जब time of observation बहुत छोटा हो ठीक है short में कि किसी particle का किसी भी particular time के आसपास क्या speed था यह जानने के लिए क्या करेंगे कि उसी time के आसपास थोरा सा time interval को बितने देंगे और देखेंगे कि उस छोटे से time interval में कितना distance travel किया कितना distance travel किया तो कितना करेंगा final position है initial position यह distance travel और divided by time taken यह ratio यह speed देतेगा किस वक्त का speed देगा at the time t टाइमर से जब t second हो रहोगा उस वक्त का speed क्या है particle का वो मिल जाएगा तो यहां पे किसका concept यो जुगा concept of limit helps us to calculate the speed of a particle at a given moment of time ठीक है एक particular moment of time पे एक particle का speed क्या था यह जानने का तरीका यह है और इस concept में क्या यह हो रहा है limit का concept यह जो रहा है आज के लिए इतना है वुट बाइ है क्या तर अन्र क्या